हेलो व्यूज आज के अपिसोड में आपको स्वागत है तो चलिए पहले पिछला प्यास प्रश्चन देख लेते हैं सवाल था हाली में स्रो द्वारा लॉंच किया गया GSLV F12 नविगेशन उपग्रह किसका स्थान लेगा तो इसका सही जवाब था उप्शन A, IRN SS1G, B, IRN SS1A, C, IRN SS1F या फिर D, IRN SS1H तो इसका सही जवाब था उप्शन A, IRN SS1G चलिए पिसका विचलेशन देखते हैं आज इस रोके GSLV F12 ने नविगेशन उपग्रह NVS1 को इच्छित कक्षा में सफलता पूर्वक स्थापत किया ये अगली पिड़ी के नाविक उपग्रह को ले जाने वाले एक अंत्रिक्ष मिशन है इसके तहट लॉंच किया गया NVS1 उपग्रह वर्ष 2016 में लॉंच किये गये IRN SS1G उपग्रह का स्थान लेगा इसलिए विकलबे सही है आपको बता दें कि नाविक साथ उपग्रहों का एक समूह है जो नागरिक उपग्रहों के लिए मानक स्थिती सेवा और रणनीतिक उपग्रहों के लिए प्रतिबंधित सेवा प्रदान करता है इसके लिए तीन उपग्रहों को भू स्थातिक कक्षा में और चार उपग्रहों को जुकी हुई भू समकालिक कक्षा में स्थापत किया गया है ये भारत और इसके आसपास के 1500 किलोमेटर तक पहले एक शेत्र को कवर करता है चलिए अब आच के सेशन का पहला सवाल पीएम मित्र पार्क किस मंत्राले संस्थान की एक पहल है एलेक्ट्रोनिक्स और सूचना प्रद्योगी की मंत्राले कौशल विकास और उद्यमिता मंत्राले सूख्षम लगो और मध्यम उद्यमंत्राले या फिर वस्त्र मंत्राले तो सही जवाब है option D वस्त्र मंत्राले हाली में मध्यप्रदेश सरकार ने मध्यप्रदेश के धार जिले में PM मित्र पार्क स्थापत करने के लिए केंद्र की साथ एक समझोता ग्यापन पर हस्ताक्षर किये आपको बता दे कि PM मित्र का पूरा नाम PM Mega Integrated Textile Region and Apparel है वस्त्र मंत्राले ने 2021 बाइस के केंद्रे बजट में घुशित 7 PM मित्र पार्कों की स्थापना के लिए अक्तूबर 2021 में एक अधी सूच नचारी की थी इसलिए विकलपड़ी सही है ये प्रधान मंत्री के 5F Vision अर्थात Form to Fiber to Factory to Fashion to Foreign से प्रेरित है इस योजनका उदेशय आतनिरभर भारत के निर्मान और भारत को वैश्विक वस्त्र मांद चित्र पर मजबूती से स्थापत करने के दृष्टिकून को साकार करना है पीएम मित्रपार के एक स्थान पर कताई, बुनाई, प्रसंसकरणी रंगाई और छपाई से लेकर परिधान निर्मान तक एक एकिकरत वस्त्र मूले श्रंखला बनाने का अवस्त्र प्रदान करेगा चले नेक्स क्वेश्चन नेशनल ई-विधान एप्लिकेशन या निवा एप्लिकेशन को किसने वित्पोशित किया है संसद्य कारे मंत्राले, संचार मंत्राले, सूचन एवं प्रसारन मंत्राले या फिर विग्यान एवं प्रद्योगी की मंत्राले तो इसका अंसर है उप्षिन है संसधिय कारेमंत्राले हाली में संसधिय कारेमंत्राले ने नई दिल्ली में राष्ट्रे ई-विधान एप्लिकेशन या नीवा पर दो दिवसी राष्ट्रे कारेशालका आजन किया राश्ट्रे ई-विधान एप्लिकेशन एक डिवाइस न्यूट्रल और सदसे केंदरित एप्लिकेशन है जिसे विधायका की कारेवाही को पेपरलेस बनाने के लिए बनाया गया है ये भारत सरकार के डिजिटल इंडिया कारेकर्म के तहट 44 मिशन मोड परियोजनाओं में से एक है इसका उदेशे सभी राजे विधान सभाव के कामकाच को डिजिटल हाउस में बदल कर पेपरलेस बनाना है इसके लिए विधापोशन संसद्य कारे मंतराले द्वारा और तकनीकी सहायता इलेक्ट्रोनिक्स और सूचन प्रवद्वगी के मंतराले द्वारा प्रदान की जाती है इसलिए विकल पे सही है अगला सवाल हारी में खबरों में रही जोजिला टैनल किन शहरों को कनेक्ट करेगी जमो और श्रेनगर ले और कारगिल श्रेनगर और ले या फिर मनाली और ले तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी श्रेनगर और ले है मेगा इंजीनिरिंग एन इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटड यानी M.E.I.L. के इंजीनिर जोजिला टरनल को युदस्तर पर पूरा करने में लगे हुए हैं आपको बता दें कि जोजिला सुरंग जम्मू कश्मीर और लद्दाक को जोडने के लिए बनाई जा रही एक महतवपून सुरंग है ये भारत की सबसे लंबी सड़क सुरंग होगी जिसकी लंबाई 14.15 किलोमेटर है ये सुरंग श्रिनगर और लही को जोड़ेगी इसलिए विकल्पसी सही उत्तर है ये लद्दाक और देश के बागी हिस्सों के बीच 12.80 संपरक प्रतान करेगी साथ ही ये इस अत्यांत महत्पून रणनीती क्षेत्र में सैनिकों और आपूर्ती के आवचाही में तेजी लाकर इस क्षेत्र में रहने वाले नागरी को और सैनिकों को लाभान वित करेगी चलि अगला प्रशन प्रसिद डांसिंग गर्ल किस हडपा स्थल पर पाई गई थी? मोहन जोदरू, सुरकोटदा, हडपा या फिर धोला वीरा? तो सही जवाब है option A. मोहन जोदरू हाली में हडपा सभेता की नरत्यांगना की प्रसिद मूर्ती समचारों में देखी गई थी 1926 में मोहन जोदरू के खितर में ब्रिटिश पुरातत विद आरनिस्ट मै के द्वारे कांथ से मूर्ती की खोच की गई थी इसलिए विकलपे सही है इस मूर्ती को उसके मुदरा के कारण डांसिंग गर्ल नाम दिया गया है जिसमें उसका दाहिना हाथ उसके कूले के पीछे और बाया हाथ उसकी माई जांक पर टिका हुआ है बड़ी आखे, घुंगराले बाल और चप्टी नाक उसकी कुछ प्रमख विशिशता है ये मूर्ती लॉस्ट वेक्स पदिदी का उपियो करके बनाई गई थी जिसमें एक मॉडल बनाने के लिए पिखलोई हुए मोम को एक साचे में डाला जाता है चरे एगला सवाल हाली में समाचारों में देखा गया आएनस सिंधूरतन है परमाणू पंडूबी, सिंधूगो श्रेणी की पंडूबी, भारते नौसेना का जलपोत या फिर निर्देशित मिसाइल विद्वन सक तो सही आंसर है अप्शन B, सिंधूगो श्रेणी की पंडूबी हाली में सिंधुगो श्रिनी की पंडुबी आयनस सिंधुरत्न रूस में नौसेना डॉक्यार्ड में मरम्मत के बाद मुंबई लोट आई इसलिए विकल्प भी सही उतर है इस पंडुबी ने नौर्वेजन सागर, इंग्लिश चैनल और भूमदे सागर के माध्यम से 97 दिनों की वापसी आत्रा की इसे रूस में मेडियम रिफिट लाइट सर्टिफिकेशन प्रक्रिया से लैस किया गया है जिससे इसकी उम्र बढ़ गई है आपको बता दी कि आएनस संदूरत्म को दिसंबर 1988 में भारतेनों सेना में शामिल किया गया था इसमें 2300 टन का विस्थापन 300 मीटर की गहराय में गोता लगाने और 18 समुदरी मील की शीश गती प्राप्त करने की ख्षमता है ये 50 से अधिक क्रू के साथ 45 दिनों तक काम करने में सक्षम है चलिए आगे बढ़ते हैं ग्रीन टग ट्रांजिशन प्रोग्राम के समध में निमनिलखित कत्रों पर विचार कीजिए पहला कतन ये बंदरगा नौवहन और जलमार्क मंतराली की एक पहल है और दूसरा कतन इसका उदेशे 2030 तक भारत को ग्रीन शिप के लिए ग्लोबल हब बनाना है आपको बताना है कि इनमें से कौन सा है कौन से कतन सही है सही है केवल एक केवल दो एक और दो दोनो या फिर ना तो एक और ना ही दो तो इसका सही उत्तर है और ऑप्शन सी एक और दो दोनो हाली में केंद्रिय बंदरगाह नोवहन और जलमार्क मंतरी ने हरियाना के गुरुग्राम में ग्रीन पोर्ट और नोवहन में भारत के पहले रष्ट्रे उतकृष्टता केंद्र का उतखाटन किया आपको बताती कि मार्च दोजार तेईस में बंदरगाह नोवहन और जलमार्क मंतराले ने ग्रीन पोर्ट की दिशा में आगे बढ़ते हुए ग्रीन टग ट्रांजिशन प्रोग्राम या जी टी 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 पी लाँच किया था इसलिए कथनेक सही है इसके तहट बंदरगाहों में उप्योग के जाने वाले टग बोर्ट को ग्रीन टग में परिवर्टित किया जाएगा जो गैर जिवाश मींधन जैसे मेथनौल, हाइडरोजन या अमोनिया पर चलते हैं आपको बता दें कि एक टग या टग बोर्ट एक नाव है जो पोत को बंदरगाह की और खीच कर या धक्का देकर जहाज के मूरिंग या बर्थिंग ऑपरेशन में साहेता करती है इसका उदेशे 2030 तक भारत को ग्रीन शिप के लिए ग्लोबल हब बनने में मदद करने के साथ उत्सरजन को कम करना है इसलिए कथन दो सही है तो इस प्रकार विकलपसी सही उत्तर है एमजोन फेस किस अंदर्भ में निमनलखित कत्रों पर विचार कीजिए एक, ये एमजोन वनो पर भविशे में बढ़े हुए सियो टू सांदर्था के प्रतेक्ष प्रभाव का अध्यान करने के लिए एक दीर करकालिक पहल है और कथन दो, इसके तहट ब्राजील एमजोन में कारबन डाय उकसाइड को स्प्रे करने के लिए छे छलों में विवस्थित टावर उकाइक परिसर बना रहा है उपर उक में से कौन सा है कौन से कथन सही है, सही है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनो, या फिर ना तो एक और नहीं दो इसका अंसरों का उप्शन सी एक और दो दोनो हाली में जलवायों परिवरतन के मुद्धे पर अपने अनूठे दृष्टिकोन के लिए एमजोन फेस प्रोजेक्ट खबरों में रहा आपको बता दी के अमजोन फेस में फेस का पूरा नाम फ्री एर सी यो टू एन्रिच्मिंट है ये अमजोन वनो पर भविशे में बढ़े हुए सी यो टू सांतरता के प्रतेक्ष प्रभाव का अध्यान करने के लिए एक बड़ी और दीर्ग कालिक पहल है इसलिए कथन एक सही है इसके तहट ब्राजील अमेजन वर्शा वन में कार्बन डायोकसाइड को स्प्रे करने के लिए छे चल्लों में विवस्ते टौवरों का एक परिसर बना रहा है इसलिए कथन दो भी सही है ये परियोजना इस बात को समझने के लिए चलाई जा रही है कि दुनिया का सबसे बड़ा उश्रकटी मंदिय वन यानि अमेजन वर्शा वन जलवायों परिवर्तन पर कैसे प्रतिक्रिया करता है आपको बताते चलिए कि अमेजन वर्शा वनों को लंग्स ओफ दी प्लानेट कहा जाता है क्योंकि ये बड़ी मातर में उक्सीजन का उत्पादन करते हैं इस प्रकार विकल्प सी सही है चलिए अब नोट कर लिजे आज का अभ्यास प्रशन दिजिटल लेंदेन को बढ़ावा देने पर समर्थ अभियान किस मंत्राले या संस्था की एक पहल है तो सवाल का जवाब कॉमन सेक्शन में देना मत भूलिएगा मुलाकात होगी अगले एपिसोड में तब तक के लिए जैहिंद कि एक भीज़ झाले याद टी एक पहल है